यज्ञशिष्टासीनः सन्तो मुच्यन्ते सर्वकिल्बिषे भुंजते ते त्वघम पापा ये पचन्ति आत्मकारणात्। नमस्कार मित्रों मित्रों ये जो श्लोक है भगवद् गीता के तीसरे अध्याय का तेरहवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है यज्ञ शिष्टासीनः संतो, अर्थात यज्ञ का शेष भोगने वाले संत, मुच्यन्ते सर्व किल्बिषेः, अर्थात मुक्ति पाते हैं सभी पापों से। भुंजते ते, अर्थात आनंद लेते हैं वे या भोग करते हैं वे। त्वघम पापा ये, अर्थात किंतु जो दुष्ट पापी होते हैं, पचंती आत्म कारणात्, अर्थात पकाते हैं स्वयं के लिए। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि ज्ञानी व्यक्ति अपने यज्ञ को करते हैं और यज्ञ में जो भी शेष बच जाता है उसे प्राप्त करके वे प्रसन्न रहते हैं और संतुष्ट हो जाते हैं। किंतु वो व्यक्ति जो अपने यज्ञ को करता है स्वयं के लिए, अर्थात वो अपने कर्मों को स्वयं के भोग के लिए या अपने आनंद के लिए या अपने आप कुछ पाने के लिए जब करता है, तो वो व्यक्ति पापी होता है। तो जो मूल संदेश है वो यही है कि यज्ञ जो भी व्यक्ति करता है उसके फल को यदि कोई पाना चाहता है तो वो पापी हो जाता है, जबकि जो ज्ञानी लोग होते हैं वो केवल जो यज्ञ में बच गया झूठन उसको प्राप्त करके प्रसन्न हो जाते हैं और इस प्रकार से वो अपने सभी पापों से मुक्त हो जाते हैं। तो जो सतही रूप है वहाँ पे तो आप इसे समझ सकते हैं कि ऐसा क्यों कहा गया है, किंतु यहाँ पे हमें इसे थोड़ा सा और गहराई से समझना चाहिए कि वास्तव में श्री कृष्ण ऐसा क्यों कह रहे हैं कि वो व्यक्ति जो कि अपने स्वार्थ के लिए जो कार्य करता है वो स्वार्थ के लिए कार्य करते से ही वास्तव में पापी हो जाता है। तो इसको हम थोड़ा और गहराई से समझते हैं। तो वास्तव में हम ये देखते हैं कि इस संसार में जो भी चल रहा है वो एक यज्ञ है, और जैसा कि इस अध्याय के दसवें श्लोक में श्री कृष्ण ने कहा कि ये जो संसार है ये वास्तव में ईश्वर का यज्ञ है और ये जो यज्ञ है इसमें हम सभी को अपना एक योगदान देना होता है। अब यहाँ पर जो स्थिति है वो यही है कि हर प्राणी वास्तव में यहाँ पर इस यज्ञ में योगदान दे रहा है। अब यदि ये जो पूरी सृष्टि है ये ईश्वर का यज्ञ है, तो इससे ये स्पष्ट होता है कि ये पूरी सृष्टि वास्तव में ईश्वर की ही है। इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि हमारा है, अर्थात जो कि हमारे अहंकार का है। यहाँ पर जो भी कुछ है वो वास्तव में ईश्वर का ही है। तो ज्ञानी व्यक्ति जो होते हैं वो इस बात को समझते हैं कि इस संसार में सब कुछ वास्तव में ईश्वर का है, इसलिए वो किसी भी वस्तु को अपना नहीं मानते और ये सोचते हैं कि वो वास्तव में ईश्वर के लिए एक साधन है और उनके द्वारा ईश्वर अपने इस यज्ञ को चला रहा है। तो उनका जो भी कर्म होता है वो वास्तव में ईश्वर के इस यज्ञ की ओर एक योगदान होता है और इस योगदान के द्वारा जो भी झूठा, जो भी बचा हुआ उनके पास में रहता है वो केवल उसी को स्वीकार करते हैं और उसको स्वीकार करके वो प्रसन्न हो जाते हैं कि यही मेरे लिए पर्याप्त है। तो वो इसी से जो है संतुष्ट हो जाते हैं और इस सोच के द्वारा वो अपने सभी पापों से मुक्त हो जाते हैं, क्योंकि ये ऐसा जो कार्य उन्होंने किया वो केवल ईश्वर के लिए किया, उन्होंने स्वयं के लिए कुछ नहीं किया। वहीं पर वो व्यक्ति जो कि अपने सभी कर्मों को अपने अहंकार के लिए करता है, क्योंकि वो स्वयं को अपने अहंकार से जोड़ता है, ऐसा व्यक्ति स्वार्थी होता है और वो अपने अहंकार के लिए इन वस्तुओं को रखना चाहता है, अर्थात वो इस संसार को ईश्वर से चुरा कर स्वयं के लिए रखना चाहता है। तो वो जो भी यहाँ पे वस्तुएं होती हैं उनको संचित कर रहा होता है और ये सोचता है कि ये सारी वस्तुएं मेरी हैं, जबकि वास्तव में वो सभी वस्तुएं जो हैं वो तो ईश्वर की हैं। तो इस प्रकार से वो व्यक्ति वास्तव में ईश्वर से ईश्वर का ये संसार जो है उसके भागों को चुरा रहा होता है। तो ये वास्तव में चोरी ही है और यदि कोई व्यक्ति चोर है तो फिर वो व्यक्ति तो पापी ही हुआ। तो इसीलिए यहाँ पर श्री कृष्ण कहते हैं कि वो व्यक्ति जो कि स्वयं के लिए कार्य करता है, जिसका कि यज्ञ जो होता है वो स्वयं के लिए होता है, स्वयं कुछ पाने के लिए होता है, अपने अहंकार के साथ में जोड़ने के लिए कुछ होता है, वो व्यक्ति वास्तव में पापी होता है। जबकि जो ज्ञानी व्यक्ति होते हैं वो अपने यज्ञ का जो भी शेष बचता है उसको अपने साथ में रखते हैं, उसी में संतुष्ट रहते हैं और इसी प्रकार से वो अपने सभी पापों से मुक्त हो जाते हैं। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्ते। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको अपने प्रियजनों के साथ में साझा करें और इस ज्ञान को और फैलाएं। यदि आपके पास कोई भी प्रश्न है तो मुझसे Instagram पर जुड़िए, वहाँ पर मैं हर शनिवार रात को एक लाइव Q and A session रखता हूँ और आप मुझसे वहाँ पर अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। जय श्री कृष्ण।